इस इस सोन्या जन प्रॉम अलाइन एडुकेशन नौ कमिंग तो कॉस्ट नम्बर टू ऑफ एक्साइई 2.1 इन प्रॉस्ट इस राइड थी होल नम्बर्स अक्रिंग जस्ट पिफोर 1 0 0 0 1 मतलब क्या है कि हमें इस नम्बर से पहले जस्ट पहले 3 whole numbers लिखते हैं अज दिखो इसको मैं एक example लेके समझाती हूँ जैसे मैं कहूं कि 6 से पहले 3 whole numbers इससे जस्ट बिफोर के लिखने हैं तो कैसे लिखेंगे हम बैक काउंट टिक से 6, 5, 4, 3 अब यह मैंने लिख दिये इससे पहले बर क्योंकि यह तो छोटे number थे 6 छोटे number है तो हमने easily back counting करके कर लिया तो अब अगर लेकिन बड़ा number आए जैसे यह आगिया या इससे भी बड़ा number आए तो हम कैसे करेंगे देखो अब कैसे कर सकते हैं यह 5 कैसे आसकता है अगर मैं 6 में से 1 माइनस कर दूँ तो 5 आजाएगा फिर उसके बाद अगर मैं फिर 5 में से 1 माइनस कर दूँ 4 आ गया उसके बाद 4 में से फिर minus 1 कर दूँ तो 3 आ गया मतलब जो भी number होगा उसमें से मैं minus 1 कर दूँ तो उससे पहले का number आ जाएगा फिर उसमें से और minus 1 कर दूँ तो उससे पहले का number आ जाएगा और उसमें से भी minus कर दूँ तो उससे पहले का मतलब minus 1 minus 1 minus 1 कर लेंगे ओके तो अभी इस question को करते हैं हमारे पास number है 1001 तो इससे पहले का number लिखना है तो हम क्या करेंगे 001 तो मैं क्या करूँगे सबसे पहले इसमें से 1 minus करूँगे minus 1 0 0 0 0 1 ओके अब ये number तो आया इससे पहले का उसके बाद फिर minus 1 कर देंगे 10 में से बन गया 9 9 9 and 9 9999 वैसे तो देखो इसके हमें पता चलिए अब ये 9 आगे तो next इसससे जो पहले होगा वो 8 आएगा फिर भी अगर आपको कुछ confusion हो तो फिर से minus कर सकते हो 8 9 9 9 So हमारे जो तीन number निकले इनसे पहले वो क्या निकले हैं एक तो 9 9 9 8 उसके बाद 9 9 9 and उसके बाद 10,000 Right So 10,000 फिर 9,999, 9,998 Okay Question है which is the smallest whole number Right अब हमारे whole question क्या है कि सबसे छोटा whole number क्या है हमारे whole number कहां से start होते हैं 0 से 0, 1, 2, 3, 4 and up to infinity तक मतलब 0 से start होके numbers आगे बढ़ते चले जाते हैं infinity तक Okay तो सबसे छोटा whole number क्या हुआ हमारा 0 क्योंकि 0 से पहले कोई और number तो है नहीं तो smallest whole number हमारा हुआ 0 Okay So